हेलो दोस्तो फिर से सागे थे मेरा चैनल पे मेरा चैनल का नाम है एलेट्ट्रोनिक्स इंडिया मैं लोटरन फिल लेका आया हूँ एक नया वीडियो जो देख सकते हैं आमारे पास लोकाल मेट का बेस्ट अविशन कोमपणी का एक टीवी लेका आया हूँ पंद्रा इंच का टीवी है दोस्तो इस टीवी का पॉब्लेम क्या है वो देखूंगा सुलिशन करके यह बताओंगा तब तक हमारे वीडियो लास तक देखते रहें और मेरा चैनल पे जो नहाँ दोस्ते उसको को मेरा चैनल को जुरू सस्क्राइब कर लेना बेल आइकोन को मैं टीवी को पहले पावार दे देता हूं पावार देने के बाद पावर इंडिकाट जल के बंद हो गया है मतला हुए स्टैन्बाइ से रिलीज हो गया है और रिलीज हो जाने के बाद देखिए अमारे टीवी पे पिक्चर भी आ गया है और पिक्चर पे जो कालार सेक्शन पर पॉब्लेम दे रहा है इसलिए इसको थोड़े देर के लिए चाला कर रगना पड़ेगा क्योंकि इसका पॉब्लेम जो है ओ थोड़े देर के बाद होता है क्योंकि यह टीबी जब हीड हो जाता है या कुछ पॉब्लेम आ जाता है इसलिए इसको गरम करना पड़ता है यह आए और कुछ देर के बाद देखिए जो लोगों दिग रहा है सेभेन या कुछ भी लिखा है ओ कालार पे है अब है और कुछ देर के बाद जब पिक्चर का पॉब्लेम आ जाएगा तो इसका कालार हट जाएगा और कालार हटने के बाद कैसे पॉब्लेम आ रहा है देख बैक अंद वाइड हो गया है मतलब इसका पिक्चर का पॉबलेम है आज का पॉबलेम को जिस दिर के बाद चलने के बाद पर चला जाता है और थोड़ी देर के लिए हमारा color sparking करता है जो डीपारिंग करता है जो blinking हो रहा है color blinking problem जो बोला जाता है इसका problem के लिए मैं जो problem है इसका repair करूँगा तो हमारा भीडियो लास तक देखते रही है और पता चल जाएगा कहाँ पर problem अक्चुली हो रहा है इसलिए मैं यह वाला वीडियो बन रहा हूं तो आप लोगों का आसान होगा इस वाला जो पॉबलेम आएगा तो इस वाला पॉबलेम को कैसे रिपियार करते है और देखिए जो सेभेन लेखा आ रहा है ओभी सेभेन जो लिखा चैनल का लोगो है ओभी हमारा ब्लैक एंड ब पिक्चर है, ये भी input का जो पिक्चर है, ओ ए भी input का पिक्चर हमारा खराब हो चुका है, और ये sparking हो रहा है, जो फिकरिंग करता है, color differing हो रहा है, और इसको रिप्यार करने के लिए कहां क्या दिखना पड़ेगा, इसलिए मैं TV को open करूंगा, open करने के बाद बाताूंगा, कहां पर दीगना है ठीक है मैं टीवी को open कर लेता हूं दोस्तों अब लोग वे एक चीज बाता दू दोस्तों यह जो टीवी है टीवी को open करने से पहले एक चीज बाता दू टीवी को back cover को मैंने जब open करूंगा तो यह बाला जो color का problem पूरी तरह से खोल लिया और खोलने के बाद कुछ दर के बाद जो आप अमारा सिस्टेम ठंडी हो जाएगा ठंडी हो जाने के बाद यह बाला पॉब्लेम सौल्फ हो जाता है लेकिन अभी यह नहीं हो रहा है ठीक है और छोड़ दीजिए यह चीज बाताने के लिए मैं अब लोग को दिखाने के कोसिस करता कर रहा हूं था दोस्तों मैंने PCP को बलड चु चुक करूंगा अब्ल का बोलड जाएगा तो तो मिल प। स्च्छ आउट हो जाता है लेकिन कभी कभी क्या होता है हमारा लोकालटी भीन हो जाएगा तो एमारा काभी एए क्लार काभी । जाता है क्योंको पिक्चर और रडिपारिंग हो रहा है और इसके लिए पिक्चर चेक ळेंगे बोल्टेज चेक करेंगे इस वालों पोईंट पे एक 3.8 बाता रहा है 3.4 बाता रहा है मतला फोर बोल्टेज तक बदा रहा है हुआ हैinação इस रूच हो रहा है बोल्टेज रिपारिंग हो रहा है जो भी छोड़िए हमारा एबील का बोल्टेज है इसलिए हमारा पिक्चर भी है उसके बाद एबाला बोल्टेज भी चेक करेंगी इसका पॉबलेम सॉल्ब करने के बाद और दोस्तों एबी का जो पॉबलेम पिक्चर का पॉबलेम दे रह लेकिन ब्लाक और प्लेम हमारा सोकेट से नहीं है उसके बाद देखेंगे अमरे एभी का जो पॉइंट है एभी पे कोई भी डायोड लागाया हुआ है कि नहीं क्योंकि वीडियो सेक्षिन पर गौर कीजिए वीडियो पर आमारा एक डायोड लागा रहता है लेकिन लोकाल कि का है इसलिए डायोड नहीं लागाया हुआ है क्योंकि यह डायोड कभी-कभी हमारा लिकेज हो जाता है इसलिए वीडियो फिक्षि पॉब्लेम देने से हमारा पिक्चर भी ब्लैक और वाइट हो जाता है उसके बाद दोस्तों क्या होता है हमारा जो यह बाला इफ्प्रम memory IC बोला जाता है memory IC भी खराब हो जाने से इसका डाटा खराब हो जाने से इस बाला पॉब्लेम होता है लेकिन वह बाला इफ्प्रम भी सही है मैंने इसको चेक करेद देग लिया हूँ उसके बाद रह गया है क्या जो हमारा फाइब भोल्ड फाइब भोल्ड हमारा अपडाउन करेगा तो हमारा ब्लैक अबाइट पिक्चर होगा और उसके साथ देखे फाइब भोल्ड होगे है और फाइब भोल्ड अपडाउन करेगा तो हमारा black and white picture होगा और हमारा particularly picture जो left right आप down का जो picture होता है ओ आप down का picture हमारा खराब हो जाता है क्योंकि ओज jumping करते रहता है क्योंकि इए 5 फोल aap down करता है तो हमारा picture भी aap down करता है लेकिन यह बाला problem ओ भी नहीं है लेकिन हमारा यह बाला picture पे black and white के ओपर जो हमारा color sparking हो रहा है या deepering हो रहा है या blinking हो रहा है जो भी बोल सकते है ओबाला problem क्यों हो रहा है इसलिए एफ बाला ic को change करना जोरूरी है क्यूंकि inc पे ही हमारा video signal input होता है color भी input होता है और हमारा system काम करता है पिक्चर देता है क्योंकि हमारा input का जो विडियो सिग्रिनल है ओके है हमारा voltage का जो system है voltage भी ओके है और RGB जो निकल रहा है RGB ओके है लेकिन फिर भी हमारा black and white problem दे रहा है और color blinking हो रहा है इसलिए इस वाला problem को solve करने के लिए मैंने इसका solution पहले ही ढून लिया है फिर भी विड processor है यह बाला main processor ही खराब है यह main processor ही problem दे रहा है इसलिए black and white के ओपर color sparking हो रहा है या blinking हो रहा है इसका नामबर देखाने के कोशिज करता हूं देखिए 8895C SNG7DN5 यह बाला IC का नामबर है यह बाला IC लोकल मिट का IC है इसको क्या करेंगे open करेंगे open करने के बाद मेरे पास जो radio IC है वो IC को लागाएंगे लागाने के बाद देखेंगे जो हमारा problem दे रहा है वो problem solve हुआ की नहीं और क्यूंकि ए थोड़ी देर के बाद इस problem देता है IC लागाने के बाद आब लोगों को पता होगा जो अमारा TV का पिक्चर का problem अभी है वो बाला problem हमारा साथ साथ problem नहीं दे रहा है वो थोड़ी देर के बाद जब IC ज़्यादा हीट हो जा रहा है IC हीटिंग problem है IC जब हीटी ज़्यादा हीट हो रहा है तब भी यह बाला problem दे रहा है इसलिए नया बाला IC जो हमारा radio IC है वो IC को connect कर लूँगा और connect करने के बाद इसको चला के रखूंगा आधा घंटा तक आधा घंटा तक चलाने के बाद इसको फिर से देखेंगे जो हमारा color blinking का problem था वो problem solve हुआ की नहीं क्यूंकि साथ साथ चलाने से इसको पाता नहीं चलेगा हमारा जो पॉब्लेम था वो पॉब्लेम सॉल्फ हुआ की नहीं क्यूंकि पुराणा बाला ICB जब ठंडी हो जाता है तो यह बाला पॉब्लेम नहीं रहता है और थोड़ी देर के बाद जब TV का अंदर IC ज़्यादा हीड हो जाता है ताब यह बाला पॉब्लेम देता है ठीक है मैं TV को पावार दे दिया IC लागाने के बाद और IC लागाने के बाद हम लोग पिक्चाद देखेंगे देखिए हमारा जो कालर बिंगिं का पॉब्लेम था वह बाला problem solve हो गया है और कालाल हमारा सही आ चुका है लेकिन इसको आदा घंटा तक चलाने के बाद इसका वीडियो देखेंगे तो पाता चल जाएगा हमारा यह बाला problem solve हो आकी नहीं दोस्तो इसको मैंने आदा घंटा क्या मैंने चार घंटा तक इसको चला के रखा था उसके बाद यह बाला वीडियो बनाने के लिए आईसी फिर से connect करके आप लोगों को दिखाने के कोशिस कर रहा हूं लेकिन चार घंटे तक मैंने चला के चेक किया तो पाता चला हमारा यह main बाला इसी ही खराब था main processor खराब था और खराब हो जाने के बाद ही यह बाला problem दे रहा था इसलिए यह बाला नया बाला जो IC था वो IC को लागाने के बाद हमारे यह बाला पॉब्लेम सॉल्फ हो गया है और यह बाला पॉब्लेम सॉल्फ करने के लिए आप लोगों को जो जो बताया ओ सिस्टम को चेक करेंगे तो साभी CRT पे आप लोग चेक करके आप लोग ये बला पॉब्लेम सौल कर सकते है ठीक है दोस्तो इसी तरह का नयाने आप वीडियो मिलने के लिए मेरा चनल को जुरू सस्काइब कर देना बेल आइकोन को दाबा देना, औल नोटिफिकेसन ओन कर देना जब भी मैंने आने आप वीडियो लेकाऊंगा आप लोग को मिलते रहेंगे ठीक है दोस्तो मिलते हैं नेक्स प्रियो पर तब तकर दोस्तो गुड़ बाई